लेक्सिटी उदैपूर में आज जो सीख समाज की और से दसवे धर्ब गुरू गुरू गोविन सिंग की 352 भी जयनती मनाये गई इस मौके पर प्रकाश पर्व मनाय जा रहा है शहर के गुरू द्वारों में विशेश साज सज्जा और आकशक लाइटिंग की गई गुरू द्वारा में सुभा से अकंडपाट की जो रहे तो वहीं लंगर का भी आयोजन हुआ अद्रक्ष ने बताया कि गुरू गोविन सिंग साहब की जयनती पर सुभा से गुरू के दर्शन को लेकर भक्तों का ताता लगा रहा इस अवसर पर किर्टन का भी दौट चुलता रहा तो वही देर शाम को आतिश बाजी का भी आयोजन होगा एक पिता एकस कियाम बारक दो गुरू राई तांता नसरी गुरू गोविन सिंग्जीदा तिनसो बविंजा परकाश परभामसा अवरार मिलके मना रहे हैं समु साथ संगत उदेपुर वासी पुरे भारतवश के अर्देश वस्त के सभी नाम लेवा गुरू नाम लेवा को बहुत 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 आई बोले इसो निहाल सत्स्रियाकाल आज सुबह से ही कारिक्रम इस प्रकार चल रहा है सुबह खंडपाट की समाप्ती होई है अभी दिलपृत को और जता जो पट्याले से आई थी वो अपने पुरे जता से हमें किर्टन निहाल कर रही है संगत बड़े खुश है जो उसकी जता इतना प्यारा किर्टन कर रही है उपरंत शाम का दिवान भी इसी तर सजेगा और समाप्ती के परंत लंगर भी अटुट बरते जाएगा और आतिजबाजी भी की जाएगी गुरू सिंग संभा गुर्दवारा चात्ति सरक्र का ध्यक्ष दिवेंदर सिंग पावा मैं बोल रहा हूं आज से गुरू गोविन सिंजी माराज का आज अव्तार पुरव है इस खुशी में हमने परसो 15 तरीकों सुबह 10 वजे अखंट पार्थ साब की रबता हुई जिसके आज सुबह 10 वजे अखंट पार्थ साब की सबापता हुई है और रागी जथा पट्याला से जस्बीर कोर बीबी जस्बीर कोर जी आया है और यहां के रागी जथा भी कितन कर रहे है चुबह का प्रोगराब जो है वो दस मुझे तक पीबी जस्बीर कोर पट्याले वालों ने कितन किया साड़े दस मुझे तक अखंट पार्थ साब की समापती हुई उसके बाद साड़े दस से ग्यारा मुझे तक जहां चाय नाच्टा का प्रोगराब रखा गया है संगत के लिए अब बारा बज़े से ग्यारा बज़े से बारा बज़े तक रागी जथा पुरू सिंग सुभा के जो पर्मानर यहां पर है वो कितन कर रहे हैं उसके बाद बारा से जेड़ बज़े तक रागी जथा पट्याले के जस्वीर संकोर जी कितन करेंगे उसके बाद सारी संगत में यहां लंगर का योजन किया गया है उस साथे बारबरे से स्टार्ट कर रहे हैं ताकि संगत काफी होती है इसलिए लंगर साथे बारबरे से चुरू हो जाएगा और जब तक संगत आती रहेगी जब तक यहां गुरू का लंगर चलता रहेगा शाम का प्रोराम साथ साथ से दस मुझे तक चलेगा उसके बाद यहां गुरू का लंगर होगा हातिश बाजी होगी और उसके बाद जो है इसकी समाप्ती होगी मैं सारी संगत की तरफ से सारे शहर उदेपुर हर व्यक्ति को बदाई देता हूँ 352 साल हो गए हैं गुरु गोवन सिंजी की माराची जेनती को आज 352 साल हम यहां पर बना रहे हैं इस खुशी में सब को बदाई देता हूँ और मेशा के लिए हर साल यह बारे पुरु बाते हैं और आप लोगों को हम जिस तरह से आप हमारे से पूछते हैं हम सारी बाते आपको बता देते हैं मैं धरमबीर सिंग सलूजा अद्यक्ष गुरुद्वारा सच्खन दरबार आज हमारे साहिवे कमाल सर्बंसदानी अमरत के दाते शरी गुरु गोबिन सिंग साहिव जी का प्रकाश पर पूरा जगत बड़े उच्छा उल्लास के साथ मना रहा है इसी के तहट आज सुबे साड़े पांच बजे संगत ने लंगर बनाने की सेवा की सबसे बड़ी चीज यह है इस गुरुपरव के हर गुरुपरव पे संगत खुद पूरा लंगर काटती है बनाती है परशादे भी खुद बनाती है और ये ये प्रथा हमारी कई सालों साल चलती आ रही है इसी खुशी में आज हमारे पास दिल्ली से पंथ के महन किरतनी है भाई सहज दीव सिंग जी आये हुए है वो किरतन कर रहे है आज का दिवान डेड़ बज़े तक चलेगा उसके उपरण गुरु का लंगर अटूट बरतेगा रात को भी दिवान साड़े से से लेके ग्यार गुर्जी की फते से परिपूर्ण विद्याले बच्चों को मात्रिश शिक्षा नहीं बलकी शिक्षा के साथ-साथ बालक को सरवांगीन विकास भी दे रहा है जैसे व्यायाम, म्यूजिक, डान्स, कराटे, आर्ट & क्राफ्ट, परिवहन सुविधा, डिजिटल मीडिया के मार्ध्यम से दैन सुन्य साथ-आर्ट-चार